हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है पटेटो चीज बॉल्स इस रेसिपी के लिए आपको चाहिए होगा धनिया आलू 5-6 स्वीट कॉर्ण ग्रेट चीज हरी मिर्च गरम मसाला नमक लाल मिर्च पाउडर चात मसाला जीरा पाउडर धनिया पाउडर कॉर्ण फ्लावर मेदा सबसे पहले अलो के अंदर सारी चीज़े मिक्स कर लेनी है यहां पर मैं नमक डाल रही हूं दो चमच अलो के अंदर एक चमच लाल मिर्च पाउडर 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 चात मसाला एक चमच धनिया पाउडर हाफ स्पून गरम मसाला दो ग्रीन चीलिस आप दीखा कम या ज्यादे अपनी पसंद से राल सकते हैं कॉन फ्लावर यह भी आपको जितना पसंदों उतना ही डालिये धनिया इन सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और जब यह मिक्स हो जाए तो इसके अंदर कॉन फ्लावर एड़ कर देना है एक स्पून जितना जब यह सब सारी चीजे मिक्स हो जाए तो इसके बॉल्क बना लेने हैं और बॉल्क बना कर इसके अंदर चीज भड़नी है और बॉल्क बना कर फिर इसके अंदर चीज भड़नी है इस तरह से सारे बॉल्क बना लेने हैं अब यहां पर मैं तलनी की तैयारी कर रही हूं सबसे पहले मैदे के अंदर कॉर्ण फ्लावर एक कर लेना है दो दो स्पून है यह सब और इसके अंदर हाफ स्पून नमक पानी के साथ इसको अच्छी तरह से इसका एक पेस्ट बना लेना है अब इस बॉल्क को इसी बैटर के अंदर डिप करना है जब यह अच्छी तरह से कोट हो जाए तो इसको ब्रेट क्रम के अंदर डाल देना है इस तरह से सारे बॉल्स को कोट करके रख लेना है और इसके बाद यहां पर मैं तल रही हूं एक एक करके सब को गोल्डन ब्राउन कर लेना है तो यह थी मेरी पटेटो चीज बॉल्स की रसेपी इसको जरूर ट्राई कीजेगा और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेए और सब्सक्राइब जरूर कीजेए